हेलो स्टुजेंट तो टो तोडे आइए विल टीच यू थार्ट चैप्टर ओफ विच इस दा लिटल गल ओके सो आज हम यह पूरा चैप्टर कॉंप्लीटली पढ़ेंगे लाइन टो-लाइन डिट्रील एक्स्पेशन में सु स्टार्ट करते हैं बिफोर यह रीडर के लिए रखा होता है, so first point में लिखा है, do you feel you know your parents better now than when you were much younger, जब आप कम एच के थे, अब आप ऐसा feel करते हैं, जब आप कम एच के थे, जब आप पने parents को अच्छे से नहीं समझते थे, जब कि जो आपकी age है, उसमें आप अपने parents को अच्छे से समझ पाते हो, because आप 9th class में हो, इसलि करते हैं, प्यार करते हैं, वो आपको समझ में आते कि ऐसा, वो क्यों करते हैं, जब कि आप जब छोटे थे, तो आप उन चीजों से उनके जो actions होते थे, उनसे upset हो जाते थे, क्या हो जाते हैं, उनसे नराज हो जाते थे, second परते हैं, this story about a little girl whose feeling for her father change from fear to understanding will probably find an echo in every home, so ये जो story है, वो एक little girl, एक छोटी सी बच्ची की है, जिसकी age बहुत जादा कम है, और जुसके feelings है, उसके father के लिए, वो fear अपने father से क्या है, वो बहुत जाता डरती है, पर जुसकी feeling है, डर की, वो किसमें change हो गई है, understanding में, मतलब वो अपने father को समझने लगी है, वो डरती नहीं है उन से, and will probably find an eco, और ऐसा ही हर घर में होता है, eco, eco मतलब होता है, nature हर घर का same ही होता है, कि जब हम छोटे होते हैं, तो अपने parents को जाथ अच्छे से समझ नहीं पाते हैं, पर हम जब थोड़े बड़े हो जाते हैं, तो अपने parents को अच्छे से हम समझने लगते हैं, तो start करते ह यहां जो यह ही उज़ हो रहा है, वो उसके father के लिए उज़ हो रहा है, वो कैसे थे, figure to be feared, और यहां पर इसके मतलब लिखा है, a person to be feared, जिससे वो बहुत ज़्यादर डरती थी अपने father से, and avoided, और उन्हें जाते तर क्या करती थी, avoid करती थी, every morning before going to work, he came into her room, तो जब भी काम पर जा रहे होती थी, उनके father, तो वो क्या करते थे, सबसे पहले उसके room में आते थे, and gave a casual kiss, और उसे क्या देते थे, एक kiss करते थे, casual मतलब होता है, जो ज़्यादर इंट्रेस्टिनली नहीं करा जाता है काम, to which she responded with goodbye, and respond मतलब होते reply, तो उसका जब वो उसके kiss करते थे, तो उसका कैसे reply करती थे, goodbye father, okay, and oh, there was a glad sense of relief when she heard the noise of the carriage growing fender and fender down the long road, और सबसे जाद उसके लिए relief, मतलब एक शान्ती की बात, खुशी की बात, जब होती थे, जब वो आवास सुनती थे, उनकी carriage, carriage मतलब होता है, car की आवास, जब वो fainter मतलब होता है, कम, दीरे होती जाती थे उनकी आवास, गारी की मतलब वो दूर जा चुकी होते थे, car से अपनी, down the long road, और वो जो लंबा सा रोड थे, उस पर चले जाते थे, तो जो कार की आवास होती थे, तो वो सीडियों के पास को खड़ी रहती थे, and heard his loud voice in the hall, और जूनकी बूची आवास थी, जो चीक चीक के बोलते थे, वो सुनती थी, hall में से, bring my tea into the drawing room, और वो कैसे चीक के बोलते थे, कि उनकी जो चाय है, मतलब अपनी चाय को कहते है, कि मेरी चाय लेकर आओ, drawing room में, drawing room आप सब को पता है, living room को कहते है, hasn't the paper come yet, और क्या अभी तक paper नहीं आ रहा, यहाँ पे paper newspaper की बात हो रही है, mother go and see if my papers out there, और मतलब किस से कहते हैं इस बात, केजिया की mother से, यहाँ पे जो little girl है, उसका नाम केजिया है, तो उसकी जो mother है, उससे कहते है कि जाओ और देखो मेरा paper कहा है, and bring me my sleeper से, और मेरे sleeper लाकर दो, second paragraph, केजिया, अब केजिया little girl का नाम है, तो उनकी mother उन्हें पिला mother है, वो अपनी बीटी को आपास देती है, केजिया को, और कहती है कि अगर तुम अच्छी लड़की हो, तो तुम नीचे आओ, और अपने father के जो boots है, boots किसे गा गया है, shoes को, उन्हें उतारो, slowly the girl would slip down the stairs, slip down मतलब कहते है, come down, quietly and unwillingly, वो धीरे से slowly कैसे आती थी, वो आप stairs को नीचे उतरती भी आती थी, और ज्यादा unwillingly, मतलब उसका दिल नी होता था, उतरने का पर उसे आना परता था, because उसकी जो mother है, वो उसे बुला रही है, तो वो धीरे धीरे चलती है, more slowly, और बहुत धीरे धीरे चल के, till across the hall, वो अपना hall complete करती है, चलना, and push open the drawing room door, और एकदम से वो जो drawing room का door होता है, दरवाजा होता है, उसे push करके, मतलब force लगा के खोलती है, by that time he had his spectacles on and looked at her over them in a way that was terrifying to the little girl, तो क्या होता था, जब by that time, मतलब ये उस time की बात है, जब उनके boot उतार रही होती है, shoes जो होता है उनके, तो वो जब उनने देखती है, तो वो spectacles लगाए होता है, मतलब उनके चिश्मा लगा होता है, eyesight का, on and looked at her over them, और उनके जैसे वो उनने देखते है, चिश्मे के अंद लगता है, well, Kezia, hurry up and pull off these boots and take them outside, तो वो कहते है, Kezia से कि जल्दी जल्दी उतारो मेरे shoes को, और इनने pull off करो, मतलब इनने खीच के उतारो and boots, take them outside, और कहते हैं कि इने भार रग दो, have you been a good girl today, और वो ऐसी जैसे फादर पूछते है, कि तुम आज अच्छी बच्ची बनके रही तो वो क्या कहती है, उसका जवाब देती है, वो हिचके चाती ही है, I don't know, father, तो वो कहती है, कि मुझे नहीं पता, वो डरती ही कहती है, तो यह आपे जो डी डी है, ऐसे ले रखा, क्योंकि वो बहुत जादा स्टैमर करके, मतलब थोड़ा हकला कर बोलती है, father, मतलब उसे नहीं पता, और वो कहती है, you don't know, तो वो भी ऐसी अटक कर बोलती है, और कहती है, कि तुम्हें नहीं पता, if you stutter like that, mother will have to take you to the doctor, तो वो कहते है, अगर तुम ऐसे स्टैमर को, मतलब जादा अटक अटक कर बोलना, अगर तुम ऐसे बोलोगी, तो mother को तुम्हें जो तुम्हा with other people, तो वो जो stuttered, मतलब जो अटक अटक कर बोलती है, stammering कर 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 के बोलती है, तो वो और दूसरे लोगों के साथ नहीं बोलती है, had quite given it up, और उसने ऐसा जो अटक अटक कर बोलना, दूसरे लोगों के साथ छोड़ दिया था, but only the father, because then she was trying so hard to say the words properly, तो बस जो उसके father है, उनसे बात करते हुए, वो अटकती है, क्योंकि वो उनसे डरती है, और वो try करती है, कि वो बहुत जादा मतलब try करती है, so hard, कि वो अपने father से properly, ना right way में बोल सके, given it up, मतलब तो stop doing it, मतलब उनने उसने दूसरे people के साथ अटक अटक कर बोलना छोड़ दिया था, what's the matter, तो if we shoot out this child not to appear on the brink of suicide, okay, तो इसमें जो on the brink of suicide है, इसका मतलब about to commit suicide, तो mother, मतलब वो अपनी wife से कहते है, केजिया की मतलब से कहते है, कि तुम इसे सिखाओ, केजिया को, कि यह ऐसी ना दिखा करे, appear, मतलब ते दिखना, कि जैसी यह suicide करने जा रही है, यह suicide के mood में है, ठीक है, so on the brink of suicide, about to commit suicide, मतलब यह ऐसी लगए, जैसे ही suicide करने जा रही है, here, केजिया, carry my teacup back to the table, carefully, तो अब वो जुसके फादर है, वो केजिया से कहते है, केजिया यह लोग टीक अप जो पीरे होते हैं, इसे तुम ध्यान से, carefully, carefully, the table पर रख दो, he was so big, his hands and his neck, तो जो केजिया है, वो बताती है, कि जो उनके father है, वो बहुत जादा बड़े है, उनके, especially, जो उनके हाथ है, और उनके जो गर्दन है, वो बहुत जादा बड़ी, especially his mouth, वो बता रही है, कि उससे बड़ा उनका मुह है, man, he yaunt, yaunt मतलब तो अबासी लेना, जब वो बासी लेते हैं, तो उनका about him alone was like thinking about a giant, तो वो कह रही है, कि उनके बारे में, अकेले में सोचना ऐसा लगता है, जैसे मैं किसी giant के बारे में, दानव के बारे में सोच रही हूँ, gigantic man को giant कहते हैं, 4th paragraph, on Sunday afternoons, when mother sent her down to the drawing room to have a nice talk with father and mother, तब जब संडे के दिन में, जब दिन हो रहा होता है, तो उसकी जो grand mother है, उसकी दादी मा है, वो केजिया को नीचे भेजती है, मतलब नीचे क्या है, drawing room में भेजती है, जिससे वो क्या करे, nice talk, अच्छी बाते करे अपने father और mother से, But the little girl always found mother reading and father stretched out on the sofa, लेकिन जब भी वो नीचे जाती है, संडे में, आफ्टर नोन में, तो क्या होता है, वो क्या found करते है, क्या पाते कि उसकी mother तो reading कर रही है, कोई book पढ़ रही है, या newspaper और जो उसके father है, वो stretched out, stretched out होता है, मतलब फैल किस पे सो रहे होते हैं, वो sofa पे सो His handkerchief on his face, handkerchief क्या होता है, रुमाल को, हैंकी को handkerchief कहते है, His feet on one of the best cushion, और उनका जो एक पैर होता है, वो एक जो सबसे अच्छा वाप इस ड्राइंग रूम में, जो सबसे अच्छा कुशन होता है, उसकी पैर में, उनके पैर के अंदर कुशन था वो, मतलब उन पैर रख तो उस कुशन पे जो ड्राइंग रूम का सबसे अच्छा कुशन था, sleeping soundly and snoring, तो वो क्या कर रहे थे, कैसे सो रहे थे, आवास करते वे, snoring करते वे, snoring मतलब होता है, sleep noisily, आवास करते वे, खर राते ले रहे थे, तो यू can see in this picture that the little girl always found mother reading, देखे, आप देख सकते हैं कि जुनकी mother है, वो reading कर रही है, यह केजिया खरी है यहाँ पर, और जुनकी father है, वो stretching out, मतलब लेते वे हैं फैल के sofa पर, और जुनका handkerchief है, वो अपने मुपे रख रखा है, she sat on a stool, वो stool पर पैट जाती है, gravely watched him until he walked and stretched, तो वो उन्हें seriously उन्हें watch देखती रहती है, जब तक वो उठते नहीं है, जब वो उठते हैं, और stretch मतलब अंगडाई लेते हैं, and ask the time, और केजिया से time पुछते हैं, then looked at her, और एकदम से वो time पुछते हुए केजिया की तरफ द little brown owl, तुम एक छोटी सी brown owl की तरह लग रही हो, मतलब एक बुरे उल्लू की तरह लग रही हो, one day when she was kept indoors with a cold, और एक दिन ऐसा हुआ, जब उससे cold हो गया था, जुकाम हो गया था, तो वो घर के अंदर ही थी, her grandmother told her that father's birthday was next week, तो जो उनकी grandmother है, दादी है, वो उन्हें बताती ह जो उनकी father का birthday है, वो next week है, and suggested she should make him a pin cushion for a gift, out of a beautiful piece of yellow silk, तो उसकी दादी जो है, वो suggest करती है, उसे कुछ idea देती है, कि तुम्हें क्या बनाना चाहिए, तुम्हें एक pin cushion बनाना चाहिए, handmade अपने father के लिए for a gift, जो उने तुम गिफ्ट करना, और किस से बनाना चाहिए, beautiful piece of yellow silk, यह आपको सपते silk fabric होता है, जो soft or shiny fabric होता है, yellow color का silk से एक beautiful piece लेना, silk का टुकडा लेना, उसे pink cushion बना देना, fifth paragraph, laboriously with a double cotton, laboriously with a lot of effort or difficulty, मतलब उसने बहुत जादा hard work से और difficulty से क्या करा, double cotton का कपड़ा लिया, the little girl stitched three sides, और उसने तीन साइट जो थी double cotton के कपड़े को लेके दो लेती, उसने layers cotton की और से stitch seal दिया, but what to fill it with, और उसने फिर question उसके mind में आए, कि इसके अंदर हमें क्या बढ़ना चाहिए, that was the question, और यह एक सवाल था, the grandmother was out in the garden, और जो उसकी grandmother थी, वो भी बहार थी, garden में थी, and she wondered into mother's bedroom to look for scraps, और वो wonder, मतलब घूमती हुए, अपने mother के bedroom में आ जाती है, किसके लिए scraps को डूढने के लिए, scraps कहते हैं, जो टुकड़े कपड़े के बचे वे होते हैं, उन्हें scraps कहते हैं, on the bed table, she discovered a great many sheets of the fine papers, और उसने bed table, मतलब bed के पास जो एक table होती है, छोटी सी रखी वी होती है, उसे bed table कहते हैं, और उसने क्या करा, दिया पर wonder का लिखा है, went into by a chance, और वो घूमती हो, ही वहाँ आ गई, और scraps, उसे वहाँ पर क्या discover हुए, sheets of fine papers, उसे वहाँ पर बहुत सारे sheets मिले, मतलब paper के, जो sheets होती है, वो मिली, gathered them, उसने उन्हें सब को collect कर लिया, अब tore them into tiny pieces, और उसने उन्हें फार दिया, tore मतलब उताब फारना, चोटे-चोटे उसके टूड़े कर दिया, और उसे फिल कर दिया, हर case, then, और case मतलब है, उसी के अंदर उसने तीन स्टिच कर रहे थे, cushions को, मतलब तीन साइट से उसे स्टिच कर दिया, था, sweet up, and मतलब उसे फिर सिया, उसने फोर्थ साइट को, उसकी तीन साइट उसने सी कुशन के और एक साइट उसने छोड़े थी, जिसके अंदर उसने क्या भरती है, तीनी फिस भरती है, पेपर के, उसके बाद फोर्थ साइट भी उसने सी दी, that night was there, there was a who and cry in the house, so, उस राज जिस रात उसके जो फादर का बढ़ रहे था, उस जिन उनके जो घर में क्या और who and cry, who and cry एक फ्रेज है, जिसका मतलत है angry protest, यसमें गलत लिखा है, इसका इस बुक में angry protest लिखा है, कि मतलब शोर उगुल से protest करना, पर इस स्टोरी में, इसका who and cry का मतलब है, कि बहुत जादा वहाँ पे खुशी हो रही थी, शोर मचरा था, क्योंकि बर्डे था उसके authority पर, तो वो क्या हो गई थी, speech, वो खो गई थी, lost हो गई थी, rooms were searched, और क्या कर अगया, कमरों में ढूंडा गया उस speech को, servants question, servants question कर गया, जो knocker थे, कि तुमने देखी है, या तुमने ली है, finally mother came into Kezia's room, और finally क्या हुआ, कि जो mother थी Kezia की, वो Kezia की room में आती है, और question करते है, Ke papers on a table in our room, कि क्या तुमने कोई paper लिया है, हमारे room में से, Kezia से question करती है, तो Kezia कहती है, oh yes, मतलब हाँ, मैंने लिया है, she said, I tore them up in my surprise, और वो कहती है, कि मैंने उन सब को ठाड़ा paper को, और वो मैंने surprise के लिए बना दिया, what, तो उसकी ममा, जो उसकी मदर होती है, वो scream, मतलब च straight down, और वो कहती है, तुम सीधी नीचे आओ, to the dining room, this instant, और इसी वक्त, instant मतलब होता है, at that point, उसी time, तुम सीधी, straight मतलब नीचे आओ, dining room में, and she was dragged down to where father was pacing to and fro, और उसे dragged मतलब खीच के घसीट तवे नीचे उसकी मदर लाइं, और जहां उसकी father dining room में क्या कर रहे थे, pacing, forward and backward, आगे पीछे टहल रहे थे, hands behind his back, और जो उनके हाथ थे, वो उनके back, पीछे कमर के थे, well, he said sharply, वो cheek, मतलब तेज अवाज में कहते हैं, क्या, mother explained, और जो उनकी mother है, मतलब जो केजिय की mother है, वो सब बताती है, clear करती है, बात कि यह हुआ है, केजिय ने वो पेश थे, व और घूरता है, किसको उस अपनी बेटी को, जो केजिया है, उसे, did you do that, और वो पूछता है, क्वेशन करता है, क्या यह तुमने किया है, no, no, वो अटकर फिर बोलती है, और कहती है, नहीं, she whisper, वो धीरे से कहती है, mother, वो जो केजिया के फादर है, वो केजिया की mother से, अपन and fetch down, और महां से लेकर off, fetch मतलब है, जाकर लाना, down, the damned thing, damned मतलब है, बेहुदा, ओके, वो गुस्से में कहते हैं, उस चीज़ को, कि जो भी उसने बनाया है, see that the child's put to bed this instant, और कहते हैं, कि जो मतलब केजिया है, यह bed पर ही रहे, उस time पे, instant मतलब है, at the time, ओके, this is paragraph 7, crying too much to explain, she lay in the shadow room, watching the evening night, light make a sad little pattern on the floor, तो क्या होता है, वो बहुत ज़्यादा रो रही होती है, वो ले, मतलब अपने बैट पर लेटी हुई होती है, और जो evening की lights थी, जो शाम में lights जलती है, उसकी अंधेरे में लेटी होती है, शाम में लेटी होती है, उसकी जो शाम में घर में लेटी होती है, उसके रूम में, make a sad little pattern on the floor, और उसके जो lights के जो shape है, वो बन रहे होते है, फर्ष पर, जो उसका कमरे का फर्ष होता है, तो वो अंधेरे में लेटी होती है, अपने बैट पर और रो रही होती है, तो क्या करते है, उसके जो फादर है, वो उसके रूम में राते है, और रोम में आकर, वो क्या लेकर आते है, अपने साथ scale, ruler कहते है, scale को, okay, I am going to beat you for this, he said, और वो क्या कहते है, कि मैं तुम्हें आज इससे मारने आया हूँ, beat ने, मतलब hit करना आया है, oh no no, वो डर के कहती है, नहीं, नहीं, she screamed, वो चिला कर कहती है, hiding under the bed clothes, और जो bed clothes, मतलब जो bed पर रखा होता है, जैसी कि blanket होता है, और cushions होते है, इन सब की पीछे वो चुप रही होती है, डरते हुए, he pulled them aside, और वो क्या करता है, वो उन सब चीजों को side में कर देता है, और से खीच कर एक तरफ कर देता है, बच्ची को, sit up, और वो कहते है, बैट जाओ, he ordered, वो order देता है, and hold out your hands, और कहते है कि अपने जो hand है, उन्हें आगे करो, you must be taught once and for all, not to touch what does not belong to you, और वो कहते है, जो इसके father है, कि तुम्हें ये सिखाना पड़ेगा, कि पहली बार और आखरी बार तुम्हें ये सिखाना पड़ेगा, कि जो चीजे तुमसे बिलॉंग नहीं करती, उन्हें तुम ना चूओ, but it was for your birthday, तो वो जो गेजिया है, वो reply करती है, पर ये आपके दर के मतलब वो अटकती है, और कहती है, आपके birthday के लिए था, down came the ruler on her little pink palms, फिर भी क्या होता है, वो उन्हें जो ruler होता है, वो उसके हाथों पर पड़ता है, उसके जो हाथ हो जाते है पिंक हो जाते है, 8 paragraph, hours later, कुछ घंटे बाद, when grandmother had wrapped her in a shawl, कि जब उसकी जो grandmother, दादी मा है, उसे wrap करती है, wrap मतलब क्या होता है, cover करती है, शौल में and rocked her, rocked मतलब उसे hit जुलाती है, in the rocking chair, जो rocking chair होती है, जो आगे पीछे हिलती रहती है, उसमें, the child clung to her soft body, और तो जो child है, जो मतलब केजिया है, वो klung चिपक जाती है, उनकी soft body से, what did God make father's poor, तो she is soaked, तो क्या होता है, वो अपनी जो grandmother है, उसे question करती है, कि जो God है, भगवान है, उन्होंने father's को क्यों बनाया है, वो soft, मतलब सुपकी लेते हुए, यह कहती है, here's a clean hanky, darling, blow your nose, तो उसकी जो grandmother है, वो उसे साफ कर लो, go to sleep, pet, और pet मतलब यहाँ पर dear के लिए यूज हुआ है, मतलब पर यह कहने के लिए, और उससे कहती है, दादी जो है, उसकी कि तुम सो जाओ, you will forget all about it in the morning, और वो कहती है, कि तुम यह सब कुछ भूल जाओगे, सुभा में, I tried to explain to father, but he was too upset to listen tonight, और वो अप child never forget, next time she saw, जो child थी, मतलब जो केजिया थी, वो कभी नी भूली यह बात, और जो next time, क्या हुआ, जब उसने अपने father को देखा, she quickly put both hands behind her back, उसने जल्दी से अपने दोनों हाथों को क्या कर अपने back, मतलब पीछे कर लिया, and a red color flew into her cheeks, और उसकी cheeks पर मतलब उसकी गाल उपर red color आ गया, मतलब उसकी जो गाल थे, वो red हो गया, this is paragraph 9, the mcdonald's lived next door, तो केजिया है, उसके neighbor थे mcdonald's, वो next door, मतलब दूसरे गेट पे रहते थे, they had five children, उनके कितने children थे, पाच बच्चे थे, looking through a gap in the fence, the little girl saw them playing tag in the evening, तो वो gap में से, hole में से देखती है, fences के, जो fence लगे वे हो है, कि वो सब क्या कर रहे है, वो खेल रहे है, tag game, in the sham में खेल रहे है, evening में, okay, so tag क्या होता है, a children's game of catching one another, जिसे हम पक्रम पकड़ाई कहते हैं, वो खेल रहे होते हैं, the father will with the baby, mao, on his shoulders, तो जो father है, उनने अपने छोटे बच्चे को, mao, जो इसका नाम है, उसे कहां पिठा with laughter, और जो दो लड़किया है, उन्होंने, अब क्या खीज, मतलब क्या पकड़ रखी है, वो लटकी हुई है, अपने father के coat की pocket से, और वो round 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 ले रहे हैं, मतलब ऐसे गोल गोल घूम रहे हैं, किसके flower beds, जो फूल हैं, जाडिया हैं, इन सब के, और shaking, हिलते हुए, हसते and he tried to catch them laughing all the time, और वो try कर रहा है कि उसे वो पकड़ ले, उसके उपर पानी फेगते हैं, और वो सब हस रहे हैं उस time पर, then it was, then it was, she decided, there were different sorts of father, और सिसके बाद ये decide करा कि, यहां पर मतलब world में, अलग-अलग type के father होते हैं, Suddenly, one day, mother became ill and she and grandmother went to hospital, तो क्या हुआ, एक दिन जो उसकी mother थी, जो केजिया की mother थी, वो बिमार हो गई, और उसकी mother को, और उसकी grandmother को, उसकी दादी को कहा जाना पड़ा, hospital में जाना पड़ा, The little girl was left alone in the house, और जो छोटी लड़की थी, केजिया जो थी, उसे घर पे अकेले रहना पड़ा, with allies, allies कौन है, the cook, जो घर पे खाना पकाता है, उसके साथ, that was all right in the day time, सब कुछ ठीक राथ दिन के टाइम पर, But while allies was putting her to bed, she grew suddenly afraid, तो क्या हुआ, जब रात हुई, तो allies जो cook है उनका, उन्होंने उसे putting, मतलब उसे bed पर लिटा दिया, सुलाने के लिए, रात हो गई थी, तो उसे एकदम से क्या हुआ, वो डर गई, तो 10 paragraph में यह दे रखा है, what I will do if I have a nightmare, तो वो एकदम से question करती है, cook से, कि मैं क्या करूंगी, अगर मुझे रात में डरामने सपना है, नाइट मेर कहते हैं, डरामने सपने को, तो जो मेरी ग्रैनी है, ग्रैनी कौन है, ग्रैन्ड मदर है, वो क्या करती है, मुझे अपने बैट पर ले जाती है, और मैं अंधेरी में नहीं रह सकती हूँ, मुझे डर लगता है, जब मैं नाइट मेर देके उठती हूँ, it all gets whispering, मुझे सब डरामने सब लगता है, okay, यू ज़स्ट गो टू स्लिप चाइल्ड, तो एलाइस जो है, कुख है, वो कहता है, कि तुम बस सो जाओ बच्चे, सेड एलाइस, एलाइस कहता है, पुलिंग ओफ हर सॉक्स, जो सॉक्स से उसे उतारता है, and don't you scream, and wake up your poor pa, तो कहता है, कि तुम चिलाना मत, और अगर तुम चिला होगी, तो तुमार जो फादर है, उसे पूर कह रहे है, मतलब वो बिचार है, फादर है, क्योंकि वो परिशा उसे कहते है, a person who killed animals, जो animals को मारता है, with a knife and a rope, जिसके पास रसी और एक छुरी है हाथ में, who came nearer and nearer, smiling, that dreadful smile, और वो हस रहे है, और मेरे पास आता जा रहा है, और इसकी जो smile है, वो कैसी dreadful, मतलब बहुत जादा डरामनी है, while she could not move, could only stand still, और जबकि वो अपने सपने में कैस ये खड़ी हुई है, और वो move नहीं कर पा रही है, crying out और रो रही है, grandma, grandma, और वो ऐसे जीखती है, she walks shivering to see father besides her bed, a candle in his hand, तो वो एकदम से जैसी उठती है इस सपने से, तो वो shivering काप रही होती है, और अपने father को देखती है, वो उसके बैट के साइड में खड़े होते हैं, और उनके हाथ में क्या होते है, candle होती है, what's the matter, वो कहते है, क्या हुआ तुम्हें, वो he said, मतलब पूछते हैं, 11 paragraph, ओ, अब बच्चर, a knife, I want granny, तो वो एकदम से कहती है, कि मैंने एक बच्चर, मतलब ऐसे person को देखा है, जो किसे मारता है, animals को मारता है, उसके हाथ में नाइ बेटी है, उसे अपनी arms के अंदर ले लेते हैं, carrying her along the passage to the big bedroom, तो वो उसे लेकर जाते हैं, अपने बोद में लेकर जाते हैं, उसे passage मतलब galleries में सिर्फ, कहां पर लेकर जाते हैं, big bedroom अपने कमरे में, a newspaper was on the bed, और newspaper महीं पर पढ़ा होता है, उनके पैट पे, he put away the newspaper, और वो उस paper को side कर देते हैं, then carefully tugged up the child, उसके बाद वो अराम से अपनी जो child है, केजिया है, उसे लिटा देते हैं, और blanket उडा देते हैं, he lay down beside her, और उसके side में ही वो लेट जाते हैं, half asleep, still, और वो आदी सोही होई होती है, मतलब वो अभी पूरी तरीके से सोही नहीं है, still with the butcher's smile, all about her, it seemed, और उसको फिर भी ऐसा लग रहा है कि बचर हस रहा है, मतलब उसको ऐसा फिर से लग रहा है कि वो सब डराम ने सपना देख रही है, she craft close to him, और craft मतलब होता है, वो सकते सरकते हुए अपनी फादर की तरफ आ जाती है, snuggled her head under his arm, snuggled मतलब होते हैं, बहुत अराम से, okay, comfortably they believe, वो अपना जो सर है, वो अपने फादर के आम से ऐसे लगा देती है, held tightly to his shirt, और उनके shirt जो है, उसे tightly पकड़ लेती है, then the dark did not matter, she lay still, उसके बाद उसे जो अंधिरा है, उसे डर नी लगा, और वो महीं पर अराम से लेटी रही, here rub your feet against my legs and get them warm, set father, तो सके जिया के फादर क कर लो, जिससे जो तुम्हारे पैर है, वो क्या हो जाएंगी, गरम हो जाएंगे, so this is the last paragraph, 12, tired out, he slept before the little girl, तो वो बहुत जाते ठके हुए थे, तो वो little girl, जो केजिया है, उसे भी पहले सो गए थे, a funny feeling came over to her, और से बहुत एक फ़ीलिंग आरे थी केजिया को, poor father not so big after all and with no one to to look after him, तो वो अपने father के बारे में feeling करती है, feel करती है, कि उसके जो father है, बिचारे father, वो ज्यादा बड़े भी नहीं है, after all, with no one, और उनकी कोई care करने के लिए भी नहीं है, कि कोई इनकी देख भल करे, क्योंकि सब कहां पर उसी grandmother और उनकी जो mother है केजिया की, वो hospital में है, he was harder than grandmother, वो कहती है, कि ये थोड़े, जो मेरे father है, वो harder है, मतरब थोड़े से hard है, मेरे grandmother के मुकाबले, but it was a nice hardness, पर वो कहती है, कि वो अच्छी hardness है, and every day he had to work, and was too tired to be a Mr. McDonald, तो वो कहती है, कि इन्हें रोज, इसके जो father है, उनसे काम करना पड़ता है, और वो इतना ठक जाते है कि वो Mr. McDonald, जो इसके घर के साइड में रहते हैं, वो ऐसे नहीं बन सकते, she had torn up all his beautiful writing, और वो सुछती है, कि मैंने जो भी उन्हें का जो speech का paper था, जिसमें उन्हें बहुत beautifully writing कर रखी थी, वो भी मैंने फार दिया, she stirred suddenly and side, तो वो एकदम से हिलती है, और एक लंबी सास लेती ह What's the matter, तो उसके जो father है, वो पूछते हैं, क्या matter है, another dream, और वो पूछते हैं, कि तुमें कोई और साभी dream आया है, Oh, sad the little girl, वो कहती है, Oh, my head's on your heart, वो कहती है, मेरा सर आपके दिल के उपर रखावा है, I can hear it going, और मैं जो आपके heart की beats हैं, उन्हें में सुन सकती हूं, What a big heart you have God, father dear, और वो कहती है, मेरे प्यारे पिताजी, आपने इतना बड़ा दिल पा रखा है, वो इतना कहकर इस chapter को खतम कर दिया, तो यह जो chapter है, इसके जो author है, वो कौन है, Catherine Mansfield, उन्होंने की chapter लिखा है, और I hope आपको इस chapter easily समझ में आया होगा, so this, we completed this chapter, so if you want the notes of this chapter, तो मैंने इसके PDF link में, जो description box है, उसके link में, मैंने PDF notes का link दे रखा है, you can go and check, बहुत सादा मैंने easy notes बनाये और easy language में बनाये, जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाए, so आप जाकर check कर सकते हैं, और अगर आपने अभी तक chapter 1 और chapter 2 बहाइव का नहीं देखा है, मैं उसका भी link description box म So, see you in next video